वाद जो शब्द है वो वद धातु से बना है। लैटिन के ट्रांस तथा जो है लेशन शब्द से बना है। एक भाषा से दूसरी भाषा में भावार्थ का परिवर्तन ही अनुवाद है। प्रतीकों को यहाँ पर प्रतीकों का अर्थ है लिखा हुआ। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे B.BA के थर्ड Semester के जितने भी विद्यार्थी हैं, आज मैं आपको अनुवाद का अर्थ और उसके परिभाषा के बारे में जानकारी दूंगी। यहाँ पर देखिए, जो अनुवाद है, अनुवाद आपको यूनिट चार के अंतर्गत आता है। यूनिट एक, दो, तीन के अंतर्गत आपको काव्य गंगा आता है, यानी पद्य साहित्य काव्य गंगा आपको यूनिट एक, दो, तीन के अंतर्गत आता है और यूनिट चार के अंतर्गत आपको अनुवाद आता है। अनुवाद, अनुवाद शब्द जो है वो संस्कृत का यौगिक शब्द है। संस्कृत का यौगिक शब्द है जो अनु, अनु यानी ये जो अनु है ये उपसर्ग है। उपसर्ग तथा जो वाद है, वाद शब्द से बना है। अनु उपसर्ग जोड़कर वाद के लिए अनु जो है शब्द जुड़कर अनुवाद बना है। तो यहां पर देखिए, वाद जो शब्द है वो वद धातु से बना है। वाद जो शब्द है वो वद धातु से बना है। यहां पर देखिए, वद धातु का अर्थ है बोलना। वद धातु का अर्थ है बोलना, कहना, बोलना या कहना। वाद शब्द का अर्थ हुआ कहने, यानी कहने की क्रिया या कही हुई बात। यहां पर देखिए, वाद शब्द का अर्थ हुआ कहना या कही हुई बात, कहने की क्रिया या कही हुई बात। अनुवाद का अर्थ है कि जो बात कही गई है उसी को दूसरी भाषा में कहना ही अनुवाद है। तो यहां पर देखिए, अनु उपसर्ग अनुवर्तिता है, अनुवर्तिता के अर्थ में उपयोग होता है। तो यह अनुवाद का अर्थ हुआ प्राप्त कथन को पुनः कहना। जो प्राप्त कथन है, पहले से जो हमारे पास जो कथन है, हमारे पास जो सामग्री है, उसी को फिर से कहना दूसरी भाषा में। जो प्राप्त कथन है उसे पुनः कहना ही अनुवाद है। पुनः कथन यानी हिंदी में अनुवाद के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले अन्य शब्द हैं छाया, टीका, भाषांतर आदि। यहाँ पर देखिए, अनुवाद के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले कुछ बातें हैं। अनुवाद को हम छाया या टीका या भाषांतर आदि कह सकते हैं। तो अनुवाद का अर्थ है कही हुई बात को कहना, लेकिन उसे भाषांतर करके यानी दूसरी भाषा में कहना ही अनुवाद है। संस्कृत में अनुवाद का प्रयोग बहुत प्राचीन होते हुए भी हिंदी में इसका प्रयोग बहुत बाद में हुआ। संस्कृत में पहले ही बहुत पुराना ही था अनुवाद, लेकिन हिंदी में जो है ये प्रयोग बहुत बाद में हुआ, इसके बहुत समय के बाद ये प्रयोग हुआ। हिंदी में आज अनुवाद शब्द का अर्थ केवल मूल भाषा के अवतरण में निहित अर्थ या संदेश की रक्षा करते हुए दूसरी भाषा में प्रतिस्थापित तक सीमित है। यहां पर देखिए, जो मूल भाषा है, जो लिखी हुई मूल्य भाषा होती है, मूल भाषा होती है, वही जो है इसमें रहे निहित संदेश को, उसकी निहित संदेश या निहित अर्थ को क्या है यहाँ पर रक्षा करते हुए दूसरी भाषा में इसे प्रतिस्थापित तक सीमित है। दूसरी भाषा में इसे क्या है, दूसरी भाषा में प्रतिस्थापित करना ही है। अंग्रेजी का जो शब्द ट्रांसलेशन है, ट्रांसलेशन शब्द को अनुवाद के रूप में क्या है प्रयोग किया जाता है। ट्रांसलेशन शब्द लैटिन के ट्रांस तथा लेशन शब्द के संयोग से बना है। लैटिन के ट्रांस तथा जो है लेशन शब्द से बना है। इन दोनों के मिलन से ये शब्द बना है। तो जिसका अर्थ है पार ले जाना। ट्रांसलेशन का अर्थ क्या है? पार ले जाना। यानी क्या पार ले जाना यहाँ पर प्रश्न है। तो एक भाषा की मूल सामग्री को दूसरी भाषा के पार ले जाना ही ट्रांसलेशन है।
यानी एक स्थान बिंदु से दूसरी स्थान बिंदु पर ले जाना, एक स्थान बिंदु से, यानी एक स्थान बिंदु यहाँ पर जो मूल भाषा है वो एक स्थान बिंदु है, जो दूसरी स्रोत यानी दूसरा जो बिंदु है वहां ले जाना यानी स्रोत भाषा है, जो दूसरी बिंदु यानी लक्ष्य भाषा यानी स्रोत भाषा, जो मूल भाषा या स्रोत भाषा है वो क्या है, लक्ष्य भाषा यानी स्रोत भाषा को, यानी स्रोत भाषा यानी मूल भाषा, तो उसे जो है लक्ष्य भाषा ले जाना ही ट्रांसलेशन है यानी अनुवाद। यहाँ पर ट्रांसलेशन का अर्थ हुआ पार ले जाना, और यहाँ पर क्या है, पार ले जाना यानी एक भाषा की सामग्री को दूसरी भाषा में बिना कोई अर्थ के बदलते हुए या उसके अर्थ को क्या उसके विचारों को उसके संदेश को ना बदलते हुए दूसरी भाषा यानी दूसरी भाषा यहाँ पर जो लक्ष्य भाषा है उसमें रूपांतरण करना यानी उसे वहां पर ट्रांसलेट करना ही ट्रांसलेशन कहा जाता है, उसका अनुवाद करना ही अनुवाद कहा जाता है। यहाँ पर देखिए अनुवाद की परिभाषा, बहुत सारे लोगों ने अनुवाद की परिभाषा दी है। यहाँ पर देखिए पाश्चात्य परिभाषा, कैटफोर्ट ने कहा है कि एक भाषा की पाठ्य सामग्री को दूसरी भाषा की समानार्थक पाठ्य सामग्री से अनुवाद कहता, अनुवाद कहलाता है। देखिए यहाँ पर कैटफोर्ट ने कहा है एक पाठ्य सामग्री को दूसरी भाषा में वही सामग्री को उसके समानार्थ के साथ ले जाना ही अनुवाद कहते हैं, इस तरह से कैटफोर्ट ने कहा। तो शैमुअल जॉनसन ने कहा कि एक भाषा से दूसरी भाषा में भावार्थ का परिवर्तन ही अनुवाद है। इन्होंने कहा कि एक भाषा के भावार्थ को दूसरी भाषा में परिवर्तित करना, दूसरी भाषा में परिवर्तन करना ही अनुवाद है, इस तरह से ये कहते हैं। अभी यहाँ पर भारतीय परिभाषाएं हैं, कुछ लोगों ने अनुवाद के संबंध में परिभाषा दी है, जैसे कि भोलानाथ तिवारी जी ने, भोलानाथ तिवारी जी ने कहा है भाषा जो है ध्वनियात्मक प्रतीकों की व्यवस्था है और अनुवाद इन्हीं प्रतीका का प्रतिस्थापन है। अर्थात एक भाषा के प्रतीकों के स्थान पर दूसरी भाषा के निकटतम समतुल्य और सहज प्रतीकों का प्रयोग, प्रतीकों का प्रयोग इस तरह से इन्होंने कहा है। यानी यहाँ पर देखिए, जो भाषा की ध्वनियात्मक है, यानी भाषा जो ध्वनि आत्मक है, यानी ध्वनि से, यानी आवाज से जो भाषा हम, आवाज के साथ जो भाषा हम बोलते हैं, ध्वनि से जो निकलती है भाषा, वो प्रतीकों को, यानी प्रतीकों को यहाँ पर प्रतीकों का अर्थ है लिखा हुआ या बोला हुआ, यानी लिखा हुआ यानी प्रतीकों की व्यवस्था है, यानी लिखी हुई व्यवस्था है या बोली हुई व्यवस्था है। तो उसे उन्हीं प्रतीकों का प्रतिस्थापना ही अर्थात एक भाषा की, एक भाषा में जो लिखी हुई सामग्री है वो दूसरी भाषा में रूपांतरित करना, यानी सहज तरीके से उसे दूसरी भाषा के पार ले जाना ही क्या है, अनुवाद है। इस तरह से भोलानाथ तिवारी जी ने कहा है। तो डॉक्टर विश्वनाथ अय्यर, डॉक्टर विश्वनाथ अय्यर जी ने कहा है, अनुवाद की प्रविधि एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित करने तक सीमित नहीं है। एक भाषा के रूप के कथ्य को दूसरी रूप में प्रस्तुत करना भी अनुवाद है। यहाँ पर देखिए, विश्वनाथ अय्यर जी ने, डॉक्टर विश्वनाथ अय्यर जी ने कहा, अनुवाद की प्रविधि, जो विधि है, प्राविधि है, एक भाषा से दूसरी भाषा में रूपांतरित करना ही क्या है, रूपांतरित करना ही सीमित नहीं है, रूपांतरित करना ही सीमित नहीं है, काफी नहीं है, बल्कि एक भाषा के रूप के कथ्य को जो भी कहा गया है एक भाषा की जो पाठ्य सामग्री में, वो जो है दूसरे रूप में प्रस्तुत करना भी अनुवाद है। यानी दूसरे रूप में, यानी उसका जो संदेश, उसका अर्थ ना बदलते हुए दूसरी भाषा में उसे प्रस्तुत करना ही क्या है, अनुवाद है। इस तरह से वो कह रहे हैं। फिर छंद में बताई बात को गद्य में उतारना भी अनुवाद है। छंद में बताई हुई जो बात है उसे गद्य में बताना भी क्या है, अनुवाद है। इस तरह से जो है डॉक्टर विश्वनाथ अय्यर जी ने कहा है। तो आज मैंने आपको अनुवाद का अर्थ और क्या है अनुवाद की परिभाषा के बारे में जानकारी दी है। अगली कक्षा में अनुवाद के बारे में और भी जानेंगे। धन्यवाद।